आजकर के business life में बहुत ज़ादा competition होने की वज़ा से आप बहुत सारे चीजों को face करते हैं जैसे कैसे team को manage किया जाए, कैसे client को handle किया जाए, इसकी भी issue आती है कैसे taste generate किया जाए, ये भी problem आती है तो इन सारे problems को समझने के लिए आपको basics चालने की ज़रूरत है that is how to influence, अगर आपको influence करना आगया, then you can easily generate disease, you can easily manage your team members, you can easily handle your client तो आए, जानते है कि कैसे आए का ये best quality और best way Hello everyone, once again welcome to my channel, this is Devanshi Dutta, working as a marketing executive in Dutta Innovation Guys, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो, तो चैनल को subscribe करिए, वीडियो notification के लिए bell icon को भी प्रेस करिए और वीडियो अगर अच्छी और valuable होगे, तो like, comment ज़रूर करिए तो हमें successful business run करने के लिए, क्या क्या quality आने चाहिए, क्या क्या आने चाहिए हलाकि business run करने के लिए, तो team management भी बहुत जरूरी है, client handling भी बहुत जरूरी है, sales को generate करना भी बहुत जरूरी है लेकिन वीडियो के length लंबी गोने की वज़े से इस वीडियो में मैं सिर्फ team management की उपर बात करूँगी और next video का topic रहेगा, client handling, that is how to handle your client, तो आए स्टार्ट करते हैं always connect with your team member and give information regularly, means अगर आप team को manage करना चाहते हो, आप चाहते हो कि आपकी जो team member है, वो आपके लिए बहुत अच्छे से काम करें, आपके organization के लिए बहुत अच्छे से काम करें, और आपके organization में उसको बोर फील ना हो, वो हमेशा खुद को motivated feel करें और आपके company के लिए वो dedication लिखाए, आपके work के लिए आपका goal उसका वी goal हो, तो आपको उससे connection बना के रखना हो, आपके जितने सारे team member है, सारे को आपको connect करना होगा, आप चाहे वो 2 हो सकते हैं, 1000 हो सकते हैं, 12,000 हो सकते हैं, जितने सारे आपके team member है, सारे को connect करके रखन और एक्वल इंटर्वल ऑप टाइम में आपको उनको इन्फोर्मिशन देती रहना होगा कि कुम सा नया प्रोड़क्ट आया है, किस प्रोड़क्ट पर क्या उपर चेंदी है, कौन सा नया स्कीम आया है, ये प्रोड़क्ट खरेदें से ये उपर मिलेगा, तो ये सारे के लिए महत अच्छे से काम करेंगे और खुद को मोटिबेटर फील करेंगे, अगर आपके इंप्लोई हैं और आपके अच्छा के साथ काम कर रहे हैं, और उनका उच्छा आपके ऑगनाजेशन में एक अच्छा इंवारिमेंट क्रिएट कर रहा है, तो आप अपने बिजन इसको सही वे में मैनेज कर रहे हूँ, मैं इसलिए ये बात यहां बोल रही हो कि क्योंकि आपको अपने टीम को हैपी रखने की जरूरत है, अगर आप अपने टीम को हैपी रखेंगे तो वो फुद को बहुत जादा मोटिबेटर फील करेंगे, और आपके गोल के लिए, आ काउंसलिंग रेगुलर्ली, काउंसलिंग रेगुलर्ली मिन्स आप अपने टीम मेंबर के साथ वीक में एक दिन बैट के काउंसलिंग करिए, और काउंसलिंग में डिसकस करिए कि बिद्निस लूर्ट करने के लिए वो क्या क्या कर रहे हैं, क्या क्या करना है, आपने क्या क सब्सक्राइब करने चाहिए। आज करके टीम मैंनेज्मेंट में सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है वो होता है कि लोगों को एक दूसरी पर बिलीव नहीं मिलेंगे एक दूसरी पर बिलीव करना तोड़ा मुश्किन हो जाता है। यहां पर क्या होता है minute, एक दूसर्य आपा टकड़ाने लगता है दिसके कन्फिलेक्शन सब्सकित चा collecting यहां पर सबसे ज़ादा कि इंपोटेंट रोड़ प्ले करता है लेडर करने क्या क holding को सब को मैनेज करके जड़ता है और सब के बिलीफ को गेन करके और उनके इगों को संभाल कर उनको वर्क करने के लिए कोई भी काम करने के लिए और गोल एचीव करने के लिए इंस्पायर करता है अगर आप अपने team member को समझाएंगे कि वो अपने से बढ़ करके अपने मकसद के लिए काम करें या वो अपनी इच्छाओ को छोड़ करके अपने मकसद के लिए काम करें किसी एक common purpose के लिए काम करें तो यहाँ पर success 100% सब को मिलने वाली है किसी individual को नहीं मिलेगी पूरे whole organization को मिलेगी जिससे क्या होगा आपका business एक सही direction में रन करने लगेगा और आपका जो organization है जो goal achieve करने चाहरा है वो आप easily achieve कर पाऊगे अगर आप business में हो तो as a leader आप अपने team को संभालिए as a leader आप अपने team के अंदर प्रेड़ना डालती रही as a leader common purpose के लिए आप अपने team के अंदर तक तक जान भड़ती रही तक तक उनको influence करती रही जब तक कि वो success अचीब ना कर ले तो इसे के साथ ये video यही पे end करती हूँ और वीडियो अगर अच्छी लगे और valuable लगे तो like, comment और share जरूर करिएगा and next video का मेरा topic होगा how to handle flying and आप मुझे instagram पे भी follow कर सकते हो regular update के लिए link आपको description में मिल जाएंगे and thank you for watching this video bye bye